आज हम जानेंगे क्या बड़े जीवों को बचाने के लिए छोटे जीवों को मारना चाहिए, क्योंकि बड़े जीव शरीर से बड़े हैं तो उनकी जान बचनी चाहिए छोटे जीवों को मौत के घाट उतारकर। तो क्या ये सही है? ऐसा किया जा सकता है? अहिंसा का सिद्धांत क्या कहता है कि ऐसा करना उचित है या अनुचित? कोई जीव छोटा है या कोई जीव बड़ा है, ये भेद जीवों के इंद्रिय और शरीर आदि की अपेक्षा से किए जाते हैं। उनका मूल स्वरूप एक समान है। कोई भी जीव परिणाम में न तो छोटा होता है और न ही बड़ा। सब जीवों के ज्ञानमय असंख्य प्रदेश होते हैं। उन प्रदेशों का स्वभाव सिकुड़ने और विकसने का होता है। जिस प्रकार दीपक का प्रकाश खुले आकाश में ज़्यादा फैलता है और एक ढक्कन में रखा जाए तो उसके अंदर समा जाता है, ठीक वैसे ही आत्मा जो ज्ञानमयी पिंड है वो एक बड़े शरीर में भी व्याप्त हो जाती है और छोटे से छोटे शरीर में भी समा जाती है। बड़ा छोटा शरीर होना अपने अपने कर्मों के अनुसार है। इसलिए बड़े जीवों को मारने से अधिक दोष लगता है और छोटे जीवों को मारने से कम दोष लगता है, ऐसा कहना निश्चय नय की दृष्टि से बिल्कुल अनुचित है। हिंसा बड़ी और छोटी अपने अपने विचारों के अनुसार होती है, जीवों के अनुसार नहीं होती। विचार जितने अधिक मलिन होते हैं, हिंसा भी उतनी ही अधिक होती है। बड़े जीवों के लिए छोटे जीवों को मार डालने में कोई भी आपत्ति नहीं अथवा बड़े जीवों के लिए छोटे जीवों को मार डालने में दोष थोड़ा है और लाभ अधिक है, ऐसा सिद्धांत अहिंसा के सनातन सिद्धांत के बिल्कुल प्रतिकूल है। एक इंद्रिय आदि क्षुद्र छोटे छोटे शरीर वाले प्राणी हो या पांच इंद्रिय वाले बड़े या स्थूल शरीर वाले प्राणी हो, उनको मारने में हिंसा ज़्यादा होती है या कम होती है, ऐसा नहीं कहना चाहिए, क्योंकि हिंसा का दोष मारने वाले की भावना तीव्र है या मंद है उस आधार पर निर्भर करता है। हिंसा हिंसा है, हिंसा में धर्म नहीं होता, वो चाहे अपने लिए की जाए या चाहे दूसरे के लिए की जाए। इसलिए बड़ों के लिए छोटों का गला घोंटने घोंटने का सिद्धांत अहिंसा की दृष्टि से गलत है। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।